आज स्टार्ट करेंगे work and energy chapter के questions based on high order thinking skill, यानी कि हॉट्स क्वेश्चंस Lakhmir Singh बुक से। ठीक है, तो क्वेश्चन है, a boy tries to push a truck park on the road side. The truck does not move at all. Another boy push a bicycle. The bicycle moves through a certain distance. In which case the was the work done more on the truck or on the bicycle? Give a reason to support your answer. तो क्वेश्चन में कहा है कि एक लड़का जो है वो एक ट्रक को पुश करता है और दूसरा लड़का जो है एक बाइसाइकिल को पुश करता है। तो बाइसाइकिल जो है एक सर्टेन डिस्टेंस मूव करती है। तो किस केस में वर्क डन ज़्यादा हुआ है, ट्रक पर ज़्यादा हुआ है या बाइसाइकिल पर, और हमें रीज़न बताना है। तो देखो, बाइसाइकिल को मूव करा, बाइसाइकिल मूव हुई है, ठीक है, पुश करने पर यानी कि फोर्स अप्लाई करने पर बाइसाइकिल मूव हुई है, तो उस पर तो वर्क डन हुआ ही है। लेकिन क्योंकि वर्क डन क्या होता है, F into S, force applied and the distance covered, इन दोनों का प्रोडक्ट। लेकिन जब ट्रक पर, ट्रक को पुश किया है तो ट्रक जो है मूव नहीं हुआ, तो डिस्टेंस ट्रेवल इस केस में जीरो है, तो वर्क डन क्या होगा, जीरो होगा। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि वर्क डन किस पे ज़्यादा हुआ है, ट्रक और बाइसाइकिल में, बाइसाइकिल पे हुआ है, जबकि ट्रक पर जो वर्क डन है वो जीरो है, क्योंकि ट्रक जो है फोर्स लगाने पर मूव नहीं हुआ। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे आप answer, more work is done on the bicycle, this is because bicycle moves through a certain distance on applying force, whereas no work is done on the truck because it does not move on applying force. Next question, the work done by a force acting obliquely is given by the formula W is equal to F cos theta into S. What will happen to the work done if angle theta between the direction of force and motion of the body is increased gradually? Will it increase, decrease or remain constant? तो यहाँ पे हमें वर्क डन का फॉर्मूला दिया है by a force acting obliquely, W is equal to F cos theta into S. तो जो थीटा है, थीटा क्या होता है, एंगल, डायरेक्शन ऑफ फोर्स और direction of motion of body के बीच का जो एंगल है, अगर उसको धीरे धीरे बढ़ाया जाए तो वर्क डन जो है वो बढ़ेगा या डिक्रीज कम होगा या कांस्टेंट सेम रहेगा, हमसे ये पूछा है। तो इसके लिए आपको कुछ कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना होगा। देखो, ये हो गया ऑब्लिक्यूली, ये होता है थीटा। एक हो गई डायरेक्शन ऑफ फोर्स और एक हो गया direction of motion of object, ठीक है। ये हो गई फोर्स और ये हो गया मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, एस से डिस्टेंस जितना ट्रेवल कर रहा है। इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है इसको हम थीटा से शो करते हैं, ठीक है। तो जब फोर्स ऑब्लिक्यूली लगती है तो वर्क डन का फॉर्मूला होता है F cos theta into S, जहाँ पे थीटा जो है ये एंगल है फोर्स और डिस्टेंस के बीच में। अब देखो थीटा की जो वैल्यूज़ होती हैं वो मैंने लिख ली, जो एंगल्स है कोस को एंगल्स कौन कौन से एंगल ले लिए, कुछ एंगल्स ले लिए हमने। क्या क्या एंगल्स इन दोनों के बीच में हो सकते हैं, 0, 30, 45, 60, 90, 180, ठीक है। इन सब की वैल्यूज़ लिख ली। कोस 0 डिग्री होता है 1, कोस 30 डिग्री होता है root three by two, cos forty five होता है one by root two, cos sixty degree होता है one by two, cos ninety zero और कोस वन एटी माइनस वन, ठीक है। तो इतने एंगल्स के बीच में थीटा की वैल्यूज़ जो है वो मैंने लिख ली, 0 से लेकर 180 तक, ठीक है। अब अगर आप इन वैल्यूज़ को देखोगे, देखो 0 जब सबसे छोटा एंगल है तो वैल्यू है 1। अब जब एंगल बढ़ा 0 से 30 डिग्री हो गया तो वैल्यू हो गई रूट थ्री बाई टू, यानी 1 से छोटी है। Root three by two, root three की वैल्यू होती है one point seven three, one point seven three को 2 से जब आप डिवाइड करेंगे तो 1 से छोटा आएगा, ठीक है। तो एंगल बढ़ा तो कॉस थीटा की वैल्यू छोटी हो गई। फिर 30 से जब 45 एंगल और बढ़ा हुआ तो वन बाई रूट टू ये वैल्यू इससे भी छोटी हो गई, रूट थ्री बाई टू से भी छोटी हो गई one by root two. Root two की वैल्यू होती है one point four one four, one को जब one point four one four से डिवाइड करेंगे तो इससे भी छोटी वैल्यू आएगी, ठीक है। फिर फोर्टी फाइव से हमने 60 करा एंगल, तो जब 60 हुआ एंगल तो वैल्यू हो गई one by two, one by two की वैल्यू क्या होगी 0.5। कोस 90 पर वैल्यू हो गई 0 और कोस 180 पर माइनस वन। तो जैसे जैसे आप एंगल बढ़ते जा रहे हैं वैल्यू जो है वो कम होती जा रही है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा हमें आंसर मिला, जब एंगल बढ़ेगा, ठीक है, एंगल जो है डायरेक्शन फोर्स और मोशन ऑफ द बॉडी, इनके बीच में एंगल्स को जब हम बड़ा करेंगे तो ये कॉस थीटा की वैल्यू जो है ये क्या हो जाएगी, कम होती चली जाएगी। तो ओवरऑल वर्क डन जो है वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। The work done will decrease on increasing the theta या angle between force and motion of the body. Next question, what should be the angle between the direction of force and direction of motion of a body so that work done is zero? Work done zero हो तो इसके लिए एंगल डायरेक्शन ऑफ फोर्स और direction of motion of body के बीच का एंगल क्या होना चाहिए। तो देखो अब हमें मालूम है वर्क डन का यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है, F cos theta into S, ठीक है, जब इन दोनों के बीच में कोई एंगल बन रहा है तो ये पूरा का पूरा जीरो कब होगा, जब कॉस 90 होगा। यहाँ पे थीटा क्या होगा, 90 होगा, तो हमारा आंसर 90 डिग्री है। तो कॉस 90 क्या होता है, जीरो होता है। जब आप यहाँ पे कॉस 90 की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये पूरा प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा, तो वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो आप याद रखेंगे जब इन दोनों के बीच में फोर्स और मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट के बीच में जो एंगल होता है 90 डिग्री होता है, तो वर्क डन जीरो होता है। Next question, in which of the following case the work done by a force will be maximum when the angle between the direction of force and direction of motion is 0 degree और 90 डिग्री। डायरेक्शन ऑफ फोर्स और डायरेक्शन ऑफ मोशन के बीच में 0 डिग्री एंगल होगा या 90 डिग्री एंगल होगा, दोनों में से कौन सा एंगल होगा जब वर्क डन जो है वो मैक्सिमम होगा। तो हमारी, हम इन्हीं वैल्यूज़ पे हमारा आंसर डिपेंड करता है। 0 डिग्री पर कोस 0 की वैल्यू कितनी है, 1, कोस 90 की वैल्यू कितनी है, 0, ठीक है। तो जब एंगल 0 डिग्री होगा तो वर्क डन मैक्सिमम होगा, जबकि जब एंगल 90 डिग्री होगा तो वर्क डन 0 होगा यानी मिनिमम होगा, ठीक है। So the work done by the force will be maximum when the angle between the direction of force and direction of motion is 0। तो cos 0 की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है, तो वर्क डन इस केस में मैक्सिमम होता है। और अगर 90 डिग्री होती तो cos 90 की वैल्यू 0 होती है, तो वर्क डन 0 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy fifth question, how much work is done by the gravitational force of earth acting on a satellite moving around it in a circular path, give reason for your answer. कितना वर्क डन होगा ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ के थ्रू जो एक्ट कर रही है एक सैटेलाइट पर जो सर्कुलर पाथ पर अर्थ के अराउंड मूव कर रही है, और हमें रीज़न भी बताना है अपने आंसर का। तो यहाँ वर्क डन 0 होगा, क्यों होगा यह देखिए, मैंने इसको डायग्राम के साथ एक्सप्लेन किया है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स ये हो गए, हो गया अर्थ, और ये है सैटेलाइट जो ऐसे सर्कुलर पाथ पर मूव कर रही है, ठीक है। तो motion of, motion of satellite ऐसे है और <coughs> ग्रेविटेशनल फोर्स ऐसे है, तो दोनों के बीच का जो एंगल है वो क्या है, राइट एंगल, ठीक है। इसका आंसर है 0, because the gravitational force act at right angle to the motion of satellite. Gravitational force और सेट-, मोशन ऑफ सैटेलाइट एक दूसरे पर परपेंडिकुलर हैं, तो परपेंडिकुलर है तो एंगल क्या हुआ 90 डिग्री, और कोस 90 की वैल्यू अभी मैंने आपको बताई है 0 होती है। तो यहाँ पे पूरा ओवरऑल वर्क डन क्या हो जाएगा, 0। Next question, A man is instructed to carry a package from the base camp at B to summit A of a hill at a height of 1200 meter. तो एक मैन को एक पैकेज जो है कैरी करना है कैंप बी से camp summit A hill hill पर जो 1200 मीटर हाइट पर है, ठीक है। The man weight 800 newton and the package weights 200 newton. Man का वेट है 800 न्यूटन और पैकेट का वेट वेट है 200 न्यूटन। जी की वैल्यू दी है 10 metre per second square. How much work does man do against gravity? तो वर्क डन अगेंस्ट ग्रेविटी होता है एम जी एच, ठीक है, potential energy acquired by the body M G H. Second part में पूछा है what is the potential energy of the package at A, सिर्फ पैकेज की बात करिए at A, if it is assume to be zero at B. B point पर वो जीरो था तो ए पॉइंट पर पैकेज की पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी। ठीक है, करते हैं क्वेश्चन। वेट ऑफ मैन है 800 न्यूटन, वेट ऑफ पैकेज है 200 न्यूटन। टोटल हाइट जो दे रखी है वो है 1200, ठीक है, सॉरी सॉरी हाइट है 1200 ये। तो टोटल वेट कितना हो गया दोनों का, मैन का और पैकेज का मिलाकर टोटल वेट हो गया 1000 न्यूटन। आप याद रखेंगे वेट होता है एम इंटू जी, ठीक है, ग्रेविटेशन चैप्टर में हमने पढ़ा था weight is equal to M into G. अब यहाँ पे वर्क डन क्या होगा, work done against gravity M G H, M into G total weight हो गया 1000 न्यूटन, ठीक है। अब जी की वैल्यू अलग से पुट नहीं करेंगे, वेट का मतलब ही एम इंटू जी होता है, तो हो गया 1000 न्यूटन। हाइट हमें गिवन है 1200 मीटर हिल की, ठीक है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट करा तो ये बन गया वन टू और ये फाइव जीरो। इसको चाहे आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं या फिर आप जूल से किलो जूल में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। एक दो तीन चार पाँच डिवाइडेड बाय थाउजेंड कर दो, तीन जीरो कट हो जाएंगे, तो ट्वेल्व हंड्रेड किलो जूल भी लिख सकते हैं, ठीक है। इतना वर्क डन हुआ। सेकंड पार्ट में हमसे सिर्फ पैकेट का वर्क डन पूछा है, पैकेट की पोटेंशियल एनर्जी पूछी है। तो वेट है पैकेट का twelve two hundred newton, height twelve hundred metre है, तो potential energy M G H, जिसमें एम इंटू जी की वैल्यू है हमारे पास 200, ठीक है। वेट क्या होता है एम इंटू जी, यहाँ पे मैंने लिख दिया। हाइट है 1200, तो 200 मल्टीप्लाई 1200 24, two lakh forty thousand joule. इसको भी डिवाइडेड बाय थाउजेंड कर दो, थाउजेंड करने में ये तीन जीरो कट जाएंगे, 240 kilo joule. Next question, When a ball is thrown vertically upward its velocity goes on decreasing. जब हम एक बॉल को अपवर्ड थ्रो करते हैं तो उसकी वेलोसिटी कम होती चली जाती है। What happen to its potential energy as its velocity become zero. तो इसकी पोटेंशियल Energy क्या होगी जब उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। वेलोसिटी जीरो कब होगी? जब वो मैक्सिमम हाइट पे पहुँच जाएगी। जितनी हाइट पे वो जा सकती है उतनी हाइट पे पहुँचने के बाद वो रुक जाती है। ठीक है, कोई भी चीज़ आप जब आप वर्टिकली अपवर्ड थ्रो करते हैं तो मैक्सिमम हाइट अचीव करने के बाद उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है। तो इसमें पोटेंशियल Energy क्या हो जाएगी? पोटेंशियल Energy किस पे डिपेंड करती है? एम जी एच। तो हाइट मैक्सिमम होगी तो पोटेंशियल Energy भी क्या होगी? मैक्सिमम होगी। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे potential energy becomes the maximum. Next question 78, a man X goes to the top of a building by vertical spiral staircase. Spiral staircase से एक आदमी टॉप ऑफ अ बिल्डिंग जाता है। Another man Y of the same mass goes to the top of the same building by slanting ladder. और दूसरा स्लैंट, स्लैंटिंग लेडर जो है उसके थ्रू जाता है सेम बिल्डिंग के टॉप पर, और उसका मास भी सेम है। ठीक है, which of the two does more work against gravity and why. तो हमें बताना है किसने ज़्यादा वर्क किया है और क्यों। तो देखिए एक्स और वाई दोनों का मास सेम है, दोनों ने जो डिस्टेंस वर्टिकल डिस्टेंस कवर किया है वो सेम किया है, जी की वैल्यू सेम होती है, तो दोनों के एम जी ए दोनों केसेस में सेम है, तो दोनों ने इक्वल वर्क डन किया है। ठीक है, आप इसका आंसर इस तरह से लिख सकते हैं, both the man X and Y do equal amount of work against gravity because both the man have same mass and the vertical distance move by them against gravity is also the same. ठीक है, तो वर्क डन अगेंस्ट ग्रेविटी क्या होता है? एम जी एच, मास दोनों का सेम है, हाइट दोनों ने, वर्टिकल डिस्टेंस दोनों ने सेम कवर किया है, जी की वैल्यू भी सेम होगी, तो वर्क डन भी क्या होगा दोनों केस में सेम होगा। Next question, when a ball is thrown inside a moving bus, does it kinetic energy depend on the speed of the bus? Explain. एक बॉल को थ्रो किया जाता है एक मूविंग बस में, तो क्या उसकी काइनेटिक Energy, बॉल की काइनेटिक Energy स्पीड की बस पर डिपेंड करती है? एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहले तो यस कि काइनेटिक Energy जो बॉल की है वो स्पीड ऑफ द बस पर डिपेंड करती है। काइनेटिक Energy क्या होती है? काइनेटिक Energy दो फैक्टर पर डिपेंड करती है, एक तो mass of the object and square of the speed of the object. ठीक है, इन दो चीजों पर डिपेंड करती है। अब इसका आंसर देखेंगे। Kinetic energy of a ball thrown inside a moving bus depend on the speed of the bus because kinetic energy is directly proportional to the square of the speed of the moving ball.
ठीक है, तो जो काइनेटिक Energy है वो किस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है जो मूविंग बॉल है उसकी स्पीड के स्क्वायर के। ठीक है, जब हम एक बॉल को बस में थ्रो करेंगे तो speed of bus adds up to the speed with which the ball is thrown inside the bus. तो बस की स्पीड जो है वो ऐड हो जाएगी उस स्पीड में जिस, जिस स्पीड के साथ बॉल को थ्रो किया है बस में। तो स्पीड जो है वो चेंज हो जाएगी बॉल की, तो उसकी काइनेटिक Energy भी चेंज हो जाएगी। Last question, a bullet of mass 15 gram has a speed of 400 metre per second, what is its kinetic energy? एक बुलेट का मास गिवन है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, तो हमें उसकी काइनेटिक Energy निकालनी है। तो सबसे पहले यहाँ तक कर लेते हैं। मास गिवन है ग्राम में, तो हमने उसे केजी में चेंज कर लिया, डिवाइडेड बाय 1000 करके। इनिशियल वेलोसिटी 400 मीटर पर सेकंड गिवन है। काइनेटिक Energy क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर, इसमें पुट कर देते हैं, हाफ मास को 15 अपॉन थाउजेंड के जी, वेलोसिटी 400 है तो वेलोसिटी का स्क्वायर है तो 400 मल्टीप्लाई 400, इन दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक ये जीरो कैंसिल। ठीक है, यहाँ पे आ गया टू, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, सिक्सटी टू जा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी और एक ये वाली जीरो, तो काइनेटिक Energy आ गई 1200 जूल। ठीक है, इनिशियल काइनेटिक Energy. आगे का क्वेश्चन पढ़ते हैं। If the bullet strikes a thick target and is brought to rest in 2 centimetre, अब वो बुलेट जो है वो थिक टारगेट में स्ट्राइक होती है और रेस्ट पर आ जाती है, यानी कि वेलोसिटी अब जीरो हो गई 2 सेकेंड में, टू से, सॉरी, इन 2 सेंटीमीटर, यानी कि उसने जो डिस्टेंस कवर किया है वो 2 सेंटीमीटर कवर किया है। Calculate the average net force acting on the bullet, तो हमें बताना है कि बुलेट पर कितनी नेट फोर्स एक्ट कर रही है वो निकालनी है। What happens to the kinetic energy originally in the bullet, तो जो काइनेटिक Energy थी बुलेट की उस, वो उसका क्या हुआ, फिर ये भी बताना है। तो हमें नेट फोर्स निकालनी है और बाद में बताया कि वो जो, अ, बुलेट है वो रेस्ट पर आ गई 2 सेंटीमीटर डिस्टेंस कवर करके। तो देखो फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई उसकी, जीरो, जब वो रेस्ट पर आ गई तो फाइनल काइनेटिक Energy भी जीरो हो जाएगी। जब यहाँ पर हम v की वैल्यू जीरो पुट करेंगे हाफ एम वी स्क्वायर में तो फाइनल काइनेटिक Energy भी जीरो हो जाएगी। उसने डिस्टेंस के, कितना कवर किया, 2 सेंटीमीटर डिस्टेंस, जिसे हम एस से शो करते हैं 2 सेंटीमीटर, तो इसे मीटर में चेंज कर लेंगे क्योंकि डिस्टेंस मीटर में होना चाहिए, टू अपॉन हंड्रेड मीटर। ठीक है, अब वर्क डन कितना हुआ, वर्क डन होता है चेंज इन काइनेटिक Energy, तो change in kinetic energy final minus initial minus four hundred होगा, आप सिंपल फोर हंड्रेड ले लीजिए। फोर हंड्रेड सॉरी मैंने ये लिख दिया, इनिशियल काइनेटिक Energy ट्वेल्व हंड्रेड है, फाइनल जीरो है, तो वर्क डन कितना हो गया ट्वेल्व हंड्रेड जूल, ट्वेल्व हंड्रेड जूल, ठीक है। इनिशियल फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो ऐसे माइनस में आएगा, लेकिन मैंने प्लस में ही लिखा है, आप माइनस में भी लिख सकते हैं। अब हमें निकालना है फोर्स, तो वर्क डन क्या होता है, work done is equal to force multiply distance move by the object. तो वर्क डन हुआ है ट्वेल्व हंड्रेड जूल, फोर्स हमें निकालनी है और डिस्टेंस कितना कवर किया है टू अपॉन हंड्रेड मीटर, ठीक है। तो एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इस इक्वेशन को सोल्व कर देते हैं, ट्वेल्व हंड्रेड, ये फ्रैक्शन जो है इधर आके रेसिप्रोकल हो जाएगा, हंड्रेड ऊपर टू नीचे, टू सिक्स जो ट्वेल्व, ठीक है, सिक्स और ये चार जीरो, सिक्सटी थाउजेंड न्यूटन। या आप इसे six into ten raise to the power four newton भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब एक और बात पूछिए इसमें कि जो बुलेट में काइनेटिक Energy थी उसका क्या हुआ, तो बुलेट की जो काइनेटिक Energy है वो हीट Energy में चेंज हो गई।